University of Mumbai distance open learning का एक इंपॉर्टेंट अपडेट आया है और ये जो अपडेट है ये एग्जामिनेशन के रिगार्डिंग अपडेट है। और एक और इंपॉर्टेंट आप सभी लोगों के लिए, आइडल स्टूडेंट के लिए एक और इंपॉर्टेंट अपडेट है हमारी तरफ से, तो मेक श्योर वीडियो लास्ट तक जरूर देखिएगा। और ये जो results है, इस results में बहुत सारे स्टूडेंट का ये डाउट है कि सर मेरे results में आर एल ई है और मेरे results में सर आर पी वी है, तो सर उस केस में क्या करना है, है ना। क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट को results में दिखा रहा होगा आर एल ई, मेरे को बहुत सारे मैसेजेस आ गए रात में, बट मैं सोचा वीडियो अपडेट करता हूँ। आप सभी लोगों के प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन मैं डेफिनेटली श्योर इस वीडियो में डिटेल में डिस्कस करूँगा। जैसे पी है, एफ है, आर एल ई है, आर पी वी है या आर आर है, तो ये सब क्या है इसके बारे में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। आप सभी लोगों के लिए एक बहुत बड़ा अनाउंसमेंट है कि अब imaduddin educare का जो ऐप है वो लाइव हो चुका है, आप डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आप आइडल से स्टडी कर रहे हैं तो मेक श्योर करना प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस एंड सबसे important most important questions, paper solutions, lectures, F Y B com, F Y B A, S Y B com, S Y B A, T Y B com, T Y B A और एम कॉम, एम ए, सभी कोर्सेज़ के लिए कुछ ना कुछ इस ऐप पे अपडेट किया जाएगा। कुछ अभी रिसेंटली जो है मैंने दो से तीन कोर्स अपडेट किए हैं और बाकी के जो कोर्सेज़ हैं, बाकी के जो टॉपिक्स हैं वो भी हम अपडेट करेंगे। अभी हम टेस्टिंग कर रहे थे, इसके लिए उसके हिसाब से हमने प्राइसिंग रखा है, बट मेक श्योर करूँगा कि एक इतना कम प्राइस रखा जाए जिससे आप इजीली जो है आइडल की स्टडी कर सके। एटलीस्ट आपको पेपर सॉल्यूशंस, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस पेपर, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और कुछ लेक्चर्स मिल जाए, उसको गाइडेंस मिल जाए टिल your examination तक का, तो आपको बहुत हेल्प होगी, राइट। तो अगर आपने अभी तक हमारा ऐप डाउनलोड नहीं किया है तो डाउनलोड कर लीजिए। फ्यूचर में अगर आप एम कॉम कर रहे हैं, एम ए कर रहे हैं, बी कॉम कर रहे हैं, बी ए, आप सभी कोर्सेज़ के लिए रिक्वेस्ट कर सकते हो कि क्या टॉपिक्स आपको चाहिए। डेफिनेटली श्योर मैं जो है और हमारी टीम जो है उस पर कोर्सेज अपडेट कर देगी, जिससे क्या होगा कि हमको पढ़ना बहुत ईजी हो जाएगा, ठीक है। बहुत सारी वीडियोस क्या होती है मिस आउट हो जाती हैं, बहुत सारे वीडियो कभी अलग-अलग सब्जेक्ट्स के आते हैं यूट्यूब पे, तो मिस आउट ना हो, तो वहाँ पे ऐप पे पर्टिकुलर जो है सेमेस्टर वाइज के हिसाब से जो है सारे कोर्सेज रहेंगे। बहुत सारे पीडीएफ मैं फ्री में प्रोवाइड कर दूंगा, कुछ लेक्चर्स फ्री में प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है। जैसा आप बोलोगे उसके हिसाब से हम चलेंगे। जो हमारी फैमिली है फिफ्टी थ्री थाउजेंड प्लस की, जो फैमिली हमको गाइड करेगी, जो सजेस्ट करेगी कि सर कैसे करना है, डेफिनेटली श्योर जो है आपका टाइम और मेरा टाइम दोनों यूटिलाइज होना चाहिए। आपका जो सजेशन होगा मैं हमारे ऐप पे इम्प्लीमेंट करूँगा, ठीक है। तो हमारी जो फैमिली है फिफ्टी थ्री थाउजेंड की, वो फैमिली आप हमें सजेस्ट कर सकते हैं, उसके हिसाब से हम सारे कोर्सेज अपडेट करेंगे। प्ले स्टोर पे जो है हमारा ऐप लाइव हो चुका है, आप डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।
एंड्रॉयड का लिंक डिफरेंट है, आईफोन का लिंक डिफरेंट है, वहाँ पे कोड के साथ आपको मिल जाएगा। आप हमारे ऐप के साथ जुड़ जाइए, इसमें हम जो है सभी कोर्सेज के टॉपिक से रिलेटेड वीडियोस अपडेट करेंगे। बट मेक श्योर करना कि आप जो हमारी फैमिली है, ठीक है, वो फैमिली आप हमें सजेस्ट करोगे उसके हिसाब से जो है हम प्राइसिंग और कोर्सेज जो है अपडेट करेंगे, जिससे आइडल एजुकेशन जो है स्टडी करना बहुत ईजी हो जाए। क्योंकि यूनिवर्सिटी में जाना, वहाँ पे इंक्वायरी करना, बहुत सारे प्रॉब्लम्स क्वायरीज होते हैं स्टूडेंट के results के रिगार्डिंग। जैसे अभी results आया उसमें बहुत सारा क्वेश्चंस है, तो वो डायरेक्टली आप हमें पूछ सकते हो, चैट कर सकते हो एक ऐसे माध्यम से, ठीक है। एक मिनिमम प्राइस हम रखेंगे, बट आप ज़रूर सजेस्ट कीजिएगा, ठीक है। ऐप के अंदर ऑप्शंस रहेगा, आप हमें वहाँ पे मैसेज करके आप अपना सजेशन दे सकते हैं। तो अब हम लोग डिस्कस करते हैं results के बारे में। अब हम लोग डिस्कस करते हैं results के बारे में। फॉर एग्जांपल अगर आपके results में जो है एफ लिखा है मतलब फेल हो आप, ठीक है। इसको और मैं चाहिए तो जूम कर देता हूँ। एफ लिखा है मतलब क्या है, वो फेल्ड है। अगर पी लिखा है मतलब पास है। लेकिन सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या होता है कि सर अगर मेरे results में आर एल ई लिखा है तो सर उसका मतलब क्या है, मतलब लोअर एग्जामिनेशन not clear. तो देर आर टू थिंग्स. पहला जो है that means आपका ए टी के टी होगा फर्स्ट ईयर में, सेकेंड ईयर में या थर्ड ईयर में, सेमेस्टर फाइव में, ठीक है, सेमेस्टर सिक्स में नहीं होगा। वहाँ पे पी लिखा है फिर आगे आर एल ई लिखा है, मतलब आप पास हो लेकिन आपका लोअर एग्जामिनेशन क्लियर नहीं है। दूसरा कंडीशन, आपका ए टी के टी होगा, आपने एग्जाम दे के क्लियर कर लिया होगा तो भी वहाँ पे आर एल ई दिखा रहा होगा। तो उस केस में जो है आपको यूनिवर्सिटी जाना है और सारे जो डॉक्यूमेंट्स होंगे आपके, ठीक है, फर्स्ट ईयर से लेके सेकेंड ईयर और आईडी कार्ड, हॉल टिकट, सब सारे डॉक्यूमेंट लेके जाओ। वहाँ पे एक आर एल ई का फॉर्म भरना पड़ता है। फिर वो क्या होगा, विद इन फिफ्टीन डेज़ या फोर्टी फाइव डेज़ के अंदर आपका वापस से results पासिंग आता है। क्योंकि जब आर एल ई आता है मतलब आपका जो मार्कशीट होगा वो प्रिंट नहीं किया जाएगा, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। सेम केस अप्लाई होता है आर आर के साथ और आर पी वी के साथ। देखो प्रोविजनल, अब ये जो प्रोविजनल होता है और जो ये रिजर्व होता है, अब बेसिकली इसमें दो कंडीशन है। प्रोविजनल में क्या होता है, जो ये जो आर पी वी है प्रोविजनल में, फॉर एग्जांपल आप जो है स्टडी किए हो लाइक इलेवेंथ और लाइक सॉरी टेंथ और ट्वेल्थ जो है आपने uh, उत्तर प्रदेश से किया है और फिर वहाँ से आपने यहाँ पे एडमिशन लिया है, ठीक है, University of Mumbai में। तो हो सकता है कि आइडोल के पास जो है वेरिफिकेशन प्रोसेस कंप्लीट ना हुआ हो, उस केस में जो है आपको सारे documents, transfer certificate, migration certificate, बाकी जो डॉक्यूमेंट्स है वो ले जाके जो है सबमिट कराना है। अगर आपने mumbai university से ही किया है और फिर जो है लाइक महाराष्ट्र बोर्ड से टेंथ और ट्वेल्थ किया है, फिर भी आपके results में आरपीवी दिखा रहा है, तो इसका मतलब जो है आपका जो डॉक्यूमेंट है वो वेरीफाई नहीं हुआ है। तो आप सारे डॉक्यूमेंट्स लेके जाइए यूनिवर्सिटी में, इसका भी एक फॉर्म होता है, वो फॉर्म फिल करेंगे, सारे डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई करेंगे और फिर वो आरपीवी हटा के आपका results प्रिंट करने के लिए दे देंगे। बट ये केस है, मान के चलिए कि आपको एक या दो बार यूनिवर्सिटी जाना पड़ सकता है अगर आपका आरएलई है और आरपीवी है, ठीक है, क्योंकि वो यूनिवर्सिटी जाके डिपार्टमेंट में उनको बताना पड़ेगा, उसका फॉर्म आता है, फॉर्म फिल करना पड़ेगा, उसका एक कॉपी आपको दे देंगे, एक कॉपी अपने पास रख लेंगे वो, और फिर जो है results बाद में जो है ऐसा ऑनलाइन डिक्लेयर नहीं होगा, फिर आपको बोलेंगे, फिर आप ट्वेंटी डेज़ या थर्टी डेज़ या फोर्टी फाइव डेज़ जो भी वो बोलेंगे उस डेज उतने दिन के बाद जो है आपको वापस से जाना है, वो फिर से चेक करेंगे और वो अपडेट करेंगे, क्योंकि इसका results बाद में ऑनलाइन नहीं डिक्लेयर होता है, वो जो होता है रिजॉल्व वो यूनिवर्सिटी से होता है, ठीक है। और ये जो प्रोसेस रहेगा ये आइडोल में एग्जामिनेशन डिपार्टमेंट में जाके करना पड़ेगा, वो आपको गाइड करेंगे वहाँ से, ठीक है। और एडीसी लिखा है मतलब आपका एडमिशन कैंसिल हो गया बॉस, सी मतलब क्रेडिट लिखा है। कहीं पे अगर फॉर एग्जांपल अगर स्टार दे दिया है तो उसका मतलब है कि वहाँ पे हो सकता है कि आपका एक या दो मार्क्स ग्रेस मिल गया हो, ठीक है। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट है कुछ भी दिया हो लेकिन लास्ट में अगर ये एफ लिखा है मतलब आप फेल हो, ठीक है। अगर पी लिखा है मतलब आप क्या हो, पास हो, ठीक है। तो अगर आपके results में एफ लिखा है मतलब फेल हो भाई आप, अगर पी लिखा है मतलब पास हो। और अभी देखो यहाँ पे एक क्वेश्चन आया, जैसे फॉर एग्जांपल मान लीजिए कि यहाँ पे आर एल ई लिखा है, ठीक है, और यहाँ पे पी भी लिखा है, मतलब ये सेमेस्टर सिक्स में पास हैं, लेकिन सेमेस्टर फाइव में या हो सकता है कि सेमेस्टर वन में, सेमेस्टर टू, सेमेस्टर थ्री, कहीं ना कहीं पे आपका इनका एक के टी होगा, इसके लिए आर एल ई लिखा है, ठीक है, मतलब आर एल ई है। तो उस केस में क्या करना है, आपको यूनिवर्सिटी जाना है और वहाँ पे डॉक्यूमेंट सबमिट करना है, फिर वो आपको गाइड कर देंगे आगे चल के, ठीक है। आर पी वी, बाकी एफ मतलब फेल है, आर पी वी का भी कहीं ना कहीं लिखा रहना चाहिए, ओके। बाकी जो मार्क्स है वहाँ पे कहीं पे अगर फॉर एग्जांपल कि स्टार मार्क देखो यहाँ पे भी पी आर एल लिखा है, ये आइडोल का एक्स के लिए आर एल ई का ज़्यादा रिजल्ट आता है क्योंकि बहुत सारे बच्चे जो हैं वो ए टी के टी बाकी रहता है उनका या पुराना रहेगा, उसकी वजह से ऐसा इशू होता है, इसीलिए ऐसा दिखा रहा है, ठीक है। और ये जो results है ये अपडेट हुआ है यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे, लेकिन ये आइडोल की वेबसाइट पे नहीं है, ये University of Mumbai की जो वेबसाइट है जहाँ पे रेगुलर कॉलेज के results अपडेट होते हैं वहाँ पे इन्होंने अपडेट किया है। ये देखो बी कॉम सेमेस्टर सिक्स, ये फोर्टीन्थ को कल के दिन अपडेट हुआ है ये, ठीक है, रात में इवनिंग में अपडेट हुआ है, बट मैं वीडियो जो है आज के दिन अपडेट कर रहा हूँ। तो यहाँ पे अपडेट हुआ है, लेकिन अगर वही सेम चीज़ मैं आइडोल में जाके चेक करूँ तो आइडोल में देखो रिजल्ट सेक्शन में नहीं अपडेटेड है कुछ भी, ठीक है। इवन अगर मैं यहाँ पे आके देखता हूँ तो आइडोल की वेबसाइट पे जो है हो सकता है कि आज या इवनिंग तक का अपडेट हो, यहाँ पे, यहाँ पे नहीं अपडेट है देखो, तो वो अपडेट यहाँ पे इसलिए नहीं है क्योंकि उसका results का अपडेट यहाँ पे, ठीक है। ये M U M results dot in करके है, या गूगल पे आप सर्च करोगे mumbai university result 2024, फिर आपको इस पेज पे रिडायरेक्ट कर देगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं, ठीक है। अगर बाकी आपके कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चंस होंगे तो मेक श्योर आप ऐप पे ज्वाइन हो जाएं, वहाँ पे आप अपने क्वेश्चंस भेज देवें, डेफिनेटली श्योर आपके क्वेश्चंस का रिप्लाई मिलेगा, बट थोड़ा सा टाइम रखिएगा, ठीक है, पेशेंस रखिए, definitely sure we will reply you as soon as possible. उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, अगर हाँ तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर कीजिएगा, और आप हमें एक सपोर्ट कर सकते हैं कैसे, ऐप को डाउनलोड करके और वहाँ पर आप रिव्यू दे सकते हैं, ठीक है, प्ले स्टोर पर आप रिव्यू दे सकते हैं।
डेफिनेटली श्योर जो है मैं कोशिश करूँगा कि आपके जो सारे जो भी प्रॉब्लम्स है वो रिजॉल्व हो जाए।